क्वेश्चन दिया गया है, एक निश्चित राशि पर किसी दर पर 2 वर्ष के चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज क्रमशः ₹ 696.30 और ₹ 660 हो तो राशि ज्ञात करो। देखो दोस्तों, हमें इसमें सवाल में कंडीशन दी गई है कि निश्चित राशि है, राशि सेम है और टाइम भी क्या है, सेम है, लेकिन चक्रवृद्धि ब्याज दे रखा है ₹ 696.30 और साधारण ब्याज दे रखा है ₹ 660। देखो, जब भी सी आई और एस आई बराबर सालों का दिया हो, यानी कि सी आई और एस आई बराबर साल, यानी कि दोनों दो दो साल के दिए गए हैं, तब हम आर प्रतिशत कैसे निकालेंगे, यानी कि रेट प्रतिशत कैसे निकालेंगे, इसका फार्मूला होता है दोस्तों। इसको लिखेंगे हम आर प्रतिशत। ये कब लगाएँगे, जब सी आई और एस आई दो बराबर सालों के लिए दिया गया हो, ठीक है। तो ये होता है सी आई माइनस में एस आई, बटे में करेंगे हम इसके एक बटा दो गुणा में एस आई और गुणा में सौ प्रतिशत, ठीक है। अब यहाँ पर हम सी आई माइनस एस आई करेंगे तो सी आई हमारा कितना है छह सौ छियानवे पॉइंट तीस और एस आई हमारा छह सौ साठ। तो सी आई माइनस एस आई लिखेंगे तो हमारे पास कितना आएगा, ये आएगा दोस्तों छत्तीस रुपये और तीस पैसे, ठीक है। यहाँ पर इसको पुट करेंगे तो हमारे पास आएगा छत्तीस पॉइंट तीस बटे में क्या है वन बाई टू गुणा में एस आई। तो एस आई कितना दे रखा है छह सौ साठ गुणा में सौ प्रतिशत, ठीक है। अब इसको कट करेंगे हम, ये जाएगा तीन सौ तीस पर। यहां पर दोस्तों यहां पर पॉइंट है, पॉइंट के लिए हम क्या करेंगे, नीचे सौ से भाग कर देंगे, ठीक है। सौ से सौ कैंसिल हो जाएगा, ये बन गया छत्तीस सौ तीस और ये तीन सौ तीस। तो इसको हम सबसे पहले किससे सॉल्व कर लेते हैं, ग्यारह से, यानी कि मैं पॉइंट लगा दिया, ये सौ लगा दिया यहाँ पर, तो यहाँ पर दोबारा लिख देता हूं मैं, ये बन जाएगा छत्तीस सौ तीस बटे में तीन सौ। यहाँ पर क्या बचा है, सिर्फ हमारे पास प्रतिशत बचा है क्योंकि हमने सौ से सौ काट दिया, ठीक है। अब जीरो से जीरो, ग्यारह तीय तैतीस, ग्यारह तीय तैतीस, ग्यारह तीय तैतीस, तीन से कट करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा ग्यारह प्रतिशत, यानी कि आर प्रतिशत हमारे पास कितनी आ गई, आर प्रतिशत आ गई दोस्तों ग्यारह प्रतिशत, यानी कि रेट हमारे पास निकल के आ गई ग्यारह। टाइम इसने कितना दिया है, टाइम दिया है दो प्रतिशत, ठीक है। तो एसआई के हिसाब से हम निकालेंगे दोस्तों, तो दो साल का एसआई कितना होगा हमारे पास, जो ब्याज होगा simpleinterest का, साधारण ब्याज का, वो प्रतिशत में कितना होता है, वो होता है एसआई होता है प्रतिशत में आर गुणा टी, यानी कि ग्यारह दूनी बाईस, यानी कि जो भी राशि होगी उसका बाईस प्रतिशत ब्याज आया। वो किसका है? जो जो भी हमने निश्चित राशि ली उसका बाईस प्रतिशत कितना है? छह सौ साठ रुपये जो ब्याज के रूप में हमें मिला है। तो हम यहाँ पर लिख लेंगे जो 660 है, 22 प्रतिशत की वैल्यू क्या दे रखी है हमें? 660। तो एक प्रतिशत की कितनी हो जाएगी? 660 बटे में बाईस, बाईस दिए छियासठ तीस। तो हमें निकालनी कितनी है? सौ की निकालनी है दोस्तों। तो सौ की वैल्यू कैसे निकलेगी? एक की वैल्यू आई तीस, तो सौ की वैल्यू कितनी होगी? सौ गुणा में तीस, तो यानी कितना आ जाएगा हमारे पास? तीन हजार रुपये आ जाए, यानी कि वो राशि कितनी थी? तीन हजार रुपये थी दोस्तों। यही क्या हमारा answer, option number A is right. उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द प्राप्त हो सके।